जय माँ काली। क्रोध क्यों आता है? क्रोध एक विकार है, हमें पता है क्रोध नहीं आना चाहिए। क्रोध क्यों आता है? क्रोध तब आता है और क्रोध तब हावी हो जाता है जब हमारी सहनशीलता कम हो जाती है। तो सहनशीलता को कैसे बढ़ाएं? तो सहनशीलता को बढ़ाने के लिए अपनी भक्ति, अपने भगवान पर जो अपनी भक्ति है उसको बहुत प्रगाढ़ रखें, अपने भगवान से प्रेम करें। प्रेम ही एक ऐसी, एक ऐसा भाव है जो हमारे अंदर सहनशीलता को जागृत कर देता है। अगर हमारे परमात्मा से हमें सच्चा प्रेम है तो सहनशीलता स्वयं ही आ जाती है, हमें पता ही नहीं चलता, स्वयं ही आ जाती है। अगर आप एक सही मार्ग पे हैं तो क्योंकि ये कलयुग है, तो अगर आप सही मार्ग पे हैं तो आपको विघ्न आएंगे ही और लोग आपके सही मार्ग में बाधक भी बनेंगे, क्योंकि ये कलयुग है। कि जब भी आप सही मार्ग पे चलेंगे, एक तो जो सही मार्ग पे चलने वाला जो व्यक्ति वो आपको हमेशा अकेला मिलेगा, उसके बहुत सारे विरोधी मिलेंगे। वहीं एक गलत व्यक्ति जो झूठा है, मक्कार है, उसके साथ में आपको एक भीड़ चलती हुई मिलेगी, क्योंकि वह व्यक्ति हमेशा मीठा बोलेगा, झूठ बोलेगा, मीठा बोलेगा, तो इसीलिए उसके साथ एक भीड़ आपको चलती मिलेगी, लोग उसको सपोर्ट करेंगे, उसके सपोर्टर्स ज़्यादा रहेंगे। लेकिन एक सही व्यक्ति है उसके विरोधी बहुत ज़्यादा रहेंगे, क्योंकि वो अपने मार्ग में चल रहा है, वो किसी से डरता नहीं है, वो अपने प्रिंसिपल्स पर, अपने सिद्धांतों पे कार्य करता है। इसीलिए उसको ऐसे व्यक्ति उसके लिए विरोधी बहुत ज़्यादा खड़े होते हैं, क्योंकि ये कलयुग है। तो हम अपने भगवान से, अगर हमारी ऊपर वाले के साथ में बॉन्डिंग अच्छी है तो नीचे वाले हमारा कुछ नहीं बिगाड़ सकते। बस आवश्यकता है सहनशीलता की, बस आवश्यकता है कि हम सही मार्ग में चल रहे हैं तो विघ्न आने ही है, तो हमें क्रोध नहीं आने देना है। हमें ये इन जितनी भी प्रॉब्लम्स हैं इनको बिल्कुल सहनशीलता के साथ में फेस करना है। और हमको क्योंकि मंजिल दिखाई दे रही है, हमें पता है उस मंजिल पर पहुंचना है और रास्ते में बहुत सारे कांटे हैं, तो हमें सहनशीलता के साथ चलना है। जब हमारे भगवान के साथ में हमारा प्रेम इतना प्रगाढ़ होता है तो हमें फिर जो विरोधी होते हैं ना, विरोधी जैसे नहीं दिखते। हमें जो समस्याएं हैं वो समस्याएं जैसे नहीं लगती, बोलते हैं हाँ आ रही हैं, छू के चले जाएंगी, हमें कुछ नहीं होगा। अगर सहनशीलता सीखना है तो हम एक माँ से सीखें। उसे पता होता है कि नौ महीने उसको बहुत तकलीफ़ होने वाली है, बच्चे को जन्म देने में भी बहुत तकलीफ़ होने वाली है, उसके बाद में भी वो नौ महीने अपने बच्चे को गर्भ में रखती है, उसको जन्म देती है, उसको बड़ा करती है, बहुत तकलीफ़ों के साथ में बड़ा करती है, बहुत संघर्ष भी करती है। और उसको ये भी पता होता है कि एक दिन ये बच्चा चला जाएगा, वो बच्चा पूरे समय उसके साथ नहीं रहने वाला है, वो अपने जीवन में जाएगा। तो ये उदाहरण हम ले सकते हैं सप्तशती के प्रथम अध्याय से, कि जहाँ मार्कंडेय जी बता रहे हैं कि ये पक्षी जो है वो मनुष्यों से बहुत अच्छे हैं।
जो पक्षी है, मनुष्य जो होता है अपने किए हुए उपकार का बदला पाना चाहता है, इसलिए दुखी होता है कि हमारे बच्चों को हमने जन्म दिया, अभी हमारा आगे कुछ करेंगे, या आगे हमारा, अब हम इनका पालन पोषण करें, आगे जाके ये हमारा ध्यान रखेंगे, नहीं, इसलिए मनुष्य दुखी होता है। लेकिन वहाँ पे मुनि बोल रहे हैं कि इन, इन हे राजन, इन पक्षियों को देखो कि कितने चाव से ये अपने बच्चों की चोंच में अन्न के दाने लाकर डाल रहे हैं और उसके बाद में उनको पता है कि अन्न के दाने डालेंगे, बच्चे उनको खाएंगे और थोड़े बड़े होकर ये उड़ जाएंगे, ये वापस नहीं आएंगे। तो ये पक्षी ज़्यादा प्रसन्न है मनुष्य से। तो एक माँ को पता है कि उस वो जो कर रही है, जितना तकलीफ उसने बर्दाश्त किया है, उसके बाद में भी उसको केवल देना है, उसको पाना कुछ नहीं है। लेकिन उस माँ की सहनशीलता से सीखिए कि वो कितनी सहनशील है। उसको पता है उसको ये तकलीफ़ें झेलनी है, लेकिन वो तकलीफ़ों को भी वो बहुत प्रसन्न होकर झेलती है। उसके चेहरे में तकलीफ़ या थकावट कोई कोई रंच मात्र भी चिन्ह नहीं होता है कि आप नहीं अब ये तकलीफ़ होगी तो मैं ये नहीं करती हूँ, वो करती है। तो अपनी सहनशीलता को बढ़ाइए और जब सहनशीलता बढ़ा लेंगे तो वो धीरे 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 आपके जीवन में आपके अंदर आते जाएगी। फिर आपको विपत्ति विपत्ति जैसे नहीं लगेगी, आपको विपत्ति में भी प्रसन्नता नजर आएगी। तो ये सब आप कर सकते हैं जब अपने इष्ट से आप प्रेम करते हैं। आपके इष्ट से, आपके भगवान से जो किए जाने वाला प्रेम होता है वो आपको बहुत सहनशील बना देता है, बहुत अच्छा बना देता है। जय माँ काली।